हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2022 की लव टैरो रीडिंग। और पिछले वीक मैंने आप लोगों के लिए पिक अ कार्ड रीडिंग अपलोड करी है। उनकी क्या ट्रू फीलिंग्स हैं, उनकी क्या ट्रू इंटेंशंस हैं आपके लिए, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं ज़रूर देखें। और कौन से टॉपिक्स पे आप पिक अ कार्ड रीडिंग्स चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन पे आप मुझे ज़रूर बताएं। इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स, आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत बहुत मायने रखती है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होता है नए वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के कमेंट करें। और देखिए अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं जून 2022 की लव टैरो रीडिंग।
तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं लिब्रास, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है प्रपोजिशन। और देखिए ये कार्ड कहता है कि या तो आप अपने Partner को कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में प्रपोज करना चाह रहे हैं, या फिर आप कोई गिफ्ट अपने Partner को दे के अपनी फीलिंग्स, अपना लव, अपनी इमोशंस एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, या फिर देखिए आप इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल पे प्रपोजिशन का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner को प्रपोज करना चाह रहे हैं या फिर अपनी फीलिंग्स, अपना लव एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप सोच तो बहुत रहे हैं, इसी से ही रिलेटेड आप ख्वाब तो बहुत देख रहे हैं, लेकिन कॉन्क्रीट स्टेप्स, कॉन्क्रीट मेजर्स कहीं इसी यू नो चीज़ को मैनिफेस्ट करने के लिए नहीं ले रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि इस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग दिख रहे हैं।
आप इसी चीज़ को लेकर बहुत एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। ये कार्ड कहता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स शायद लेना चाहते हैं, आप बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली अपफ्रंट होके हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे केज लव डैमेज का कार्ड कहता है कि शायद इसीलिए एक हर्ट एनर्जीज डीपर लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं। कहीं you know किसी लेवल पे एक परेशानी सी रह रही है, या फिर देखिए आपके Partner की तरफ से कोई ऐसी बात हुई या एक्सटर्नली कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से आप you know परेशान रहते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि आपका दिल टूट गया है और अगेन देखिए एक तकलीफ़ आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए एंड जून के लिए यहाँ पे fools gold and queen of wands के कार्ड्स कहते हैं कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आप खाम खा ही उन्हीं चीज़ों पे अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं, जो आपको परेशान कर रही हैं, और इन्हीं एनर्जी से आप अपने आप को निकालना चाह रहे हैं या फिर निकाल रहे हैं। और देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद इसीलिए एक फ़न, मज़ा, मस्ती आप अपनी लाइफ में ऐड कर रहे हैं, बहुत एक एंथुजियाज़म, बहुत एक एक्साइटमेंट लाते हुए दिख रहे हैं या फिर किसी चीज़ के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं, और जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स भी बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली फाइनली अगेन मैं कहूँगी जून एंड में लेते हुए दिख रहे हैं। एंड अब देखते हैं लिब्रास की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ऑन द मेंड, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपके Partner भी कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में एक हर्ट एनर्जीज़ में हैं, जहाँ पे कोई चीज़ उनको परेशान कर रही है, किसी चीज़ को लेकर अगेन मैं कहूँगी एक तकलीफ़ वो महसूस कर रहे हैं और कहीं उसी को ही हील भी करना चाह रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सब लिब्रास के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इन हर्ट एनर्जीज़ के लिए। लेकिन देखिए ऑन द मेंड के ऊपर फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ लिब्रास के Partner को ऐसा लग सकता है कि लिब्रास आप उनको उतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं, आप कहीं उतना लव केयर नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। और देखिए आपके लिए हमने देखा भी कि आप सोच तो बहुत रहे हैं, चाह तो बहुत रहे हैं, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और इसीलिए हो सकता है लिब्रास कि आपके Partner को ऐसे लग रहा है कि अगेन आप उनको इतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं, एक रिजेक्शन वो महसूस कर रहे हैं।
और इसीलिए फिर से मैं कहूँगी एक अकेलापन वो महसूस कर रहे हैं और इसीलिए एक हर्ट एनर्जीज़ में भी वो हैं। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि क्योंकि you know उनको कोई बात बुरी लगी या फिर एक्सटर्नली कुछ इश्यूज हो रहे हैं जिसको लेके वो हर्ट हो रहे हैं, इसीलिए वो आपको उतनी अटेंशन, उतना लव केयर नहीं दिखा पा रहे हैं। हालांकि देखिए यहाँ पे लव पोशन एनामर्ड का कार्ड कहता है कि ऐसा नहीं है कि वो आपके लिए प्यार मोहब्बत नहीं महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि उनकी ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पे उनको ऐसे लग रहा है कि कोई जादू सा हो गया है, वो अपने होशों हवास में नहीं रह पा रहे हैं। मैं कह सकती हूँ कि you know हर दम हर पल आपके बारे में, इस Relationship के बारे में सोच रहे हैं, किसी और चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं। जैसे बोलते हैं ना कि किसी ने स्पेल कर दिया हो जहाँ पे कोई सूझबूझ ही नहीं रहती है, तो कुछ ऐसा वो मन ही मन महसूस कर रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत उनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, एट टाइम्स इमोशनली बहुत हाई फील करते हैं और एट टाइम्स इमोशनली बहुत लो फील करते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि चीज़ों को लेके ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी वो होते हुए दिख रहे हैं एंड इन द प्रोसेस हो सकता है कि ओवर सेंसिटिव भी वो रह रहे हैं। लेकिन देखिए एंड जून के लिए <clears throat> यहाँ पे किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं इमोशनल एनर्जी से वो अपने आप को बाहर निकाल रहे हैं और कहीं लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए प्रॉमिस का कार्ड कहता है कि वो आपके साथ एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, कहीं एंगेजमेंट चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, कमिटमेंट चाह रहे हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि कहीं जून एंड में वो अपनी इमोशंस को मैनेज कर पा रहे हैं या फिर मैनेज कर रहे हैं बहुत ही लॉजिकली, या फिर मैं कहूँगी कि एक डिटैचमेंट के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और अब देखते हैं लिब्रास कि जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है इरोटिक एक्टिवेशन, और ये कार्ड कहता है कि डीपर लेवल पे आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक physical attraction, physical intimacy, physical connect चाह रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। इनफैक्ट देखिए बहुत स्टक एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे समझ नहीं आ रहा कि कैसे आगे बढ़ें, और इसीलिए शायद देखिए आप लोग रुकते हुए दिख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और देखिए ये सबके लिए अगेन डिफ़र करेगा, लेकिन यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि अपनी इन्हीं फिज़िकल इंटीमेसी, फिज़िकल कनेक्ट वाली एनर्जीज़ को आप लोग नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, इसी को ही अवॉइड कर रहे हैं, इसी को ही इग्नोर कर रहे हैं। और इसीलिए देखिए एक बहुत कंफ्यूज स्टेट ऑफ माइंड रह सकता है जहाँ पे you know आप एक इन एक्शन या फिर इनडिसाइसिव वाली एनर्जीज में भी हैं। और देखिए यहाँ पे पेंडुलम येस और नो का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म कर रहा है कि किसी चीज़ को लेकर आप लोग टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं। जब हाँ कहते हैं तो लगता है नहीं नहीं ना बेहतर है, और जब ना के बारे में सोचते हैं तो लगता है नहीं हाँ बेहतर है। तो देखिए कहीं टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं, डिसीजन चॉइस लेनी है लेकिन नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए जो भी एनर्जीज हों, सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत ही मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं, या फिर मैं कह सकती हूँ कि एक मैच्योर इमोशंस हैं, एक मैच्योर फीलिंग्स हैं और बहुत एक प्यार मोहब्बत भी एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए या फिर किसी लेवल पे एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए satin sheets and ace of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि एक फिजिकल कनेक्ट, फिजिकल इंटीमेसी आप लोगों के बीच में हो रही है, जिसकी वजह से या अदरवाइज भी एक नई बिगनिंग शुरू होती हुई दिख रही है। और ये नई बिगनिंग कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड हो रही है और ये नई बिगनिंग कहीं स्टेबिलिटी या फिर किसी लेवल पे एक सिक्योरिटी भी लाती हुई दिख रही है। तो ये थी लिब्राज आप लोगों के लिए जून 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।